अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप YouTube पर वीडियोस बनाते हैं और आपको script writing नहीं आती तो लोग आपकी पूरी वीडियो नहीं देखेंगे, क्योंकि दोस्तों आपकी फेस वैल्यू नहीं है, वो आपको जानते नहीं हैं, उनको आप पे यकीन नहीं है कि आप पता नहीं कैसी वीडियोस बनाते हैं। कोई भी बंदा जब आपकी वीडियो देखता है ना तो सौ दफ़ा सोचता है कि यार मेरे एम बी ज़ाया ना हो जाए, मेरा टाइम वेस्ट ना हो जाए। तो आपको वो पहले से नहीं जानता, इसलिए वो क्लिक करेगा, 20-30 सेकंड आपको सुनेगा, अगर उसको लगेगा कि हाँ यार कुछ सीखने को मिल जाएगा मुझे जो मैं चाह रहा हूँ, तो आपकी वीडियो पूरी देख लेगा। अगर उसको लगेगा कि यहाँ से यार मुझे इतना कुछ सीखने को मिलने वाला नहीं है, तो आपकी वीडियो को छोड़ के चला जाएगा। इससे होगा क्या कि आपका watchtime गिर जाएगा, इसके अलावा आपकी ऑडियंस रिटेंशन कम हो जाएगी, जिससे आपकी वीडियो रैंक नहीं करेगी। दोस्तों अगर आपके सब्सक्राइबर हैं पाँच हज़ार हैं, दस हज़ार हैं, फिर आप जैसे भी वीडियो शुरू कर दो, जैसे मर्ज़ी ख़त्म कर दो, बस एक आप मैसेज दे दो, जो आप चीज़ समझाना चाह रहे हैं वो समझा दो, फिर टेंशन की बात नहीं है। क्योंकि दोस्तों आपके सब्सक्राइबर हैं, वो आप पे यकीन करते हैं, उन्होंने आपको पहले सुना है, वो जानते हैं कि ये बंदा वीडियो सही बनाता है, सही समझाता है, टाइम वेस्ट नहीं होगा, तो आपकी वीडियो पूरी देख लेंगे। लेकिन आपके जब सब्सक्राइबर नहीं हैं तो वो शुरू के 20-30 सेकंड के अंदर ही अंदाज़ा लगाएंगे कि आपकी वीडियो पूरी देखनी है या नहीं। तो दोस्तों बहुत ज़रूरी है script writing, जो मैंने तीन सालों में सीखी है। मैं आप लोगों को इस पाँच सात मिनट की वीडियो में समझाने वाला हूँ। दोस्तों ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने पहले 20-30 सेकंड के अंदर कुछ ऐसा बोल दिया जिससे सस्पेंस क्रिएट हो गया और व्यूअर को लगा कि हाँ यार मुझे कुछ सीखने को मिलेगा यहाँ से, तो आपकी वीडियो पूरी देख लेगा। अब आपको पहले तीस सेकंड में क्या बोलना है दोस्तों, इसके बाद भी ध्यान से समझिएगा, आगे आगे आपने क्या बोलते जाना है। पहले तीस सेकंड का समझिए दोस्तों, जिस टॉपिक पे आपकी वीडियो है आपने उसके बारे में थोड़ा सा बताना है और कुछ ऐसा बोल देना है कि अगला बंदा सस्पेंस में पड़ जाए, ठीक है, उसको लगे कि यार आगे कुछ मतलब मेरे काम की चीज़ होने वाली है जो मुझे पता नहीं है और यहाँ मुझे सीखनी चाहिए। जैसे कि दोस्तों फॉर एग्जांपल मैंने ये वीडियो स्टार्ट की, वीडियो स्टार्ट करते ही मैंने ये नहीं कहा अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हालचाल है, मैं भी ठीक हूँ, आप सुनाएं आप कैसे हैं, या कोई इंट्रो नहीं लगाया जिससे आप बोर हो जाएं। ऐसा ही है ना। मैंने आते क्या किया, मैंने एक पॉइंट बोला, मैंने कहा दोस्तों अगर आप वीडियो बनाते हैं और आपको script writing नहीं आती तो लोग आपकी वीडियो पूरी नहीं देखेंगे। तो अगर आप यूट्यूबर हैं तो आपने फ़ौरन कहा कि हाँ यार मुझे तो आती नहीं है script writing, ऐसा ही है ना। और आपके जहन में ये चला कि यार मुझे script writing नहीं आती, मुझे सीखनी चाहिए, और मैंने कहा कि अगर आपको script writing नहीं आती वो वीडियो आपकी पूरी नहीं देखेंगे और आपकी वीडियो रैंक नहीं करेगी। तो मैंने जानबूझ के ये पॉइंट बोला कि अगर आपके सब्सक्राइबर हैं तो लोग आपकी पूरी वीडियो देख लेंगे, लेकिन अगर आपके नहीं है तो आपकी वीडियो पूरी नहीं देखेंगे। तो आपने सोचा कि हाँ यार मेरे सब्सक्राइबर तो इतने ज़्यादा नहीं है, पाँच दस हज़ार तो नहीं है, मैक्सिमम लोगों के कम ही हैं, मतलब हो सकता है कि कुछ लोगों के हों लेकिन ज़्यादातर लोगों के कम हैं। तो आपके जहन में आया कि हाँ यार मेरे भी तो कम ही हैं, तो मुझे ये वीडियो देखनी चाहिए और script writing सीखनी चाहिए।
और साथ ही मैंने एक पॉइंट ये बोला कि मैंने तीन सालों में ये चीज़ सीखी। मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ सिर्फ सिर्फ और सिर्फ पाँच सात मिनट में। तो आपने कहा कि इस बंदे ने तीन साल लगाए और हमें पाँच सात मिनट में सीखने को मिल रही है, तो इससे बढ़कर और क्या चाहिए। अभी आप लोग दोस्तों देखेंगे तो तकरीबन दो या ढाई मिनट की वीडियो हो चुकी है। तो youtube का एल्गोरिथम ये है कि अगर आपकी कोई 40 से 50 परसेंट वीडियो देख लेता है तो वो वीडियो रैंक करती रहती है और वो वीडियो ज़िंदगी भर रुकती नहीं है, उस पर व्यूज़ आते रहते हैं, youtube आगे रेकमेंड करता रहता है। youtube समझता है यार ये वीडियो अच्छी है इसलिए तो आधी देखी। तो अभी तक मैंने आप लोगों को script writing का एक पॉइंट सिर्फ बताया है, वो थर्टी सेकेंड का। आपने आधी से ज़्यादा देख ली ना। यही कमाल मैं आपको बताने वाला हूँ। ये करके आप लोग व्यूवर्स को सस्पेंस में डाल सकते हैं और वो आपकी आधी से ज़्यादा वीडियो देखेंगे। तो आपने अभी आधी देख ली, अभी आधी आप और देखेंगे क्योंकि आप अभी सीखना चाहते हैं। दूसरा पॉइंट यही है, मैंने ये बताया कि जो मेन चीज़ है ना, असल पॉइंट जिसके लिए वो आया है, वो पहले नहीं बताना। तकरीबन दो मिनट तक ना आपने ऐसा नहीं करना कि फजूल में बातें करते रहना है, आपने उसको बताते रहना उसके बारे में कि ये बहुत काम की चीज़ है, सीख लो, फ़ायदा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, उसके अंदर ना एक समझ ले कि एक मोटिवेशन आएगी, एक जुनून सा आएगा कि हाँ यार सीखना चाहिए, सीखना चाहिए। इतनी देर में आपके दो ढाई मिनट हो जाएंगे। उसके बाद मान लो वो छोड़ के चला भी जाता है तो आपकी वीडियो नीचे नहीं गिरेगी, रैंक करती रहेगी। और वो छोड़ के क्यों जाएगा, बेवकूफ़ी होगा छोड़ के जाएगा, वो आगे समझेगा। दूसरा पॉइंट दोस्तों आप समझ गए। तीसरी चीज़, जब भी आप मेन पॉइंट बताने लगे तो अगर आपके जहन में कोई उसके रिलेटेड और पॉइंट है तो आप ये कह सकते हैं कि दोस्तों script writing का जो तीसरा पॉइंट है ना, वो समझाने से पहले मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ। अगर ये बात आपको समझ में आ गई तो तीसरा पॉइंट आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। तो वहाँ पर आपको मिसाल दे सकते हैं, मिसाल दे के फिर आगे तीसरा पॉइंट आप समझा सकते हैं। इस तरह और सस्पेंस क्रिएट होगा, व्यूअर बंधा रहेगा आपके साथ और वो आपकी वीडियो पूरी देखेगा। कि जब आप असल मेन पॉइंट बताने लगें तो मेन पॉइंट बता के ना आगे आपने क्या करना है दोस्तों, आपने कहना है कि दोस्तों अब ये आखिर होने लगा वीडियो का, ठीक है, अब तीन चार मिनट गुजर गए हैं जिसमें आपने मेन पॉइंट बता दिया। अब आखिरी पॉइंट जब आपने वीडियो ख़त्म करनी है तो आपने यकदम नहीं कह देना कि अल्लाह हाफिज़, आपने कहना दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि जो मैंने पॉइंट आपको बताए हैं या जो मैंने टॉपिक आपको बताया है आप समझ गए होंगे, आप इसको ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा। इस तरह जब आप कहेंगे ना तो इससे क्या होगा कि व्यूवर को और अच्छा लगेगा और वो आपको सब्सक्राइब कर लेगा। ये मेन पॉइंट है। तो दोस्तों अभी मैंने आपको सारे पॉइंट बता दिए हैं, अभी मैं भी वाइंड अप कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं कि मैं कैसे वाइंड अप कर रहा हूँ। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे। दोस्तों इनको आप अप्लाई करके आप ऐसी वीडियो बना सकते हैं कि लोग आपकी वीडियो पूरी देखेंगे और इंशाल्लाह जब आपकी लोग पूरी वीडियो देखेंगे तो ज़रूर रैंक करेगी और ज़िंदगी भर व्यूज़ आते रहेंगे। दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस बनाता रहता हूं, इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।